यूज करेगा तो किसमन नाइन के बाद टेन पे बात करता है मेरे बई टेन में कहता है वो हमें विच वुड बी रिकॉर्डड बाइ क्रेडिट एंट्री इंद अकाउंट क्या चीज़ क्रेडिट से रिकॉर्ड होगी यार अगर आपने मुझसे पढ़ा है अकाउंट तो आपको याद है मैंने आपको एक निमोनिक बताया था AED AED जिसको याद रखने के लिए अरफ एमिरेट्स तिरांग AED क्या चीज़ है AED का मतलब Assets Expenses और Drawings Asset Expenses और Drawings क्या चीज़ है AED का जो Nature है वो है Debit Nature क्या है Debit इसका मतलब जब भी Asset Expenses और Drawings बढ़ेगा तो उसको आप क्या करेंगे Debit ऐसे LIC LIC को याद रखने के लिए मैंने आपको निमोनिक बताया था Life Insurance Company Life Insurance Company अब यह LIC क्या है अकाउंट्स में Liability Income और Capital Liability, Income और Capital का Nature क्या है बेटा Credit क्या मतलब भाई Liability, Income और Capital बढ़ेगा तो आप इसको Credit करेंगे जब भी Asset Expense और Drawing बढ़ेगा तो उसको आप क्या करेंगे Debit तो पता यह चला मेरे भाई के Asset Expense और Drawing का Nature Debit होता है लेकिन जब Asset Expense Drawing को कम करना होगा तो हम Debit के बज़ाए क्या करतेंगे Credit उसके Nature के Against जाएंगे ऐसे Liability Income और Capital Credit पे बढ़ती है लेकिन जब इसको कम करना होगा तो Credit के बज़ाए क्या करतेंगे Debit Nature के Opposite जाएंगे अब पढ़ते हैं बच सवाल वो कह रहा है What would be recorded by Credit Entry Credit क्या होगा? या तो ये तीनों चीज़ें कम हो जाएं तो Credit होगी या ये तीनों चीज़ें बढ़ जाएं तो Credit होगी अब पढ़ते है Decrease in Capital यार Capital का वैसे Nature Credit होता है Capital बढ़ेगा तो Credit होगा अगर कम होगा तो वो Credit नहीं होगा बलके वो क्या होगा? Debit तो ये बात गलत होगी हमें बताना है Credit क्या हो? Decrease in Liability यार आप देखो Liability का Nature क्या है? Credit जब भी Liability बढ़ेगी तो Credit होगी और जब कम होगी Decrease जब कम कर रहें तो इसको भी क्या करेंगे? Debit करेंगे तो ये भी गलत होगी Increase in Assets बिलकुल अभी हमने बात कि है Assets का Nature जो है वो debit होता है Assets का Nature डेविट अगर asset बढ़ेंगे तो उसको debit करना बढ़ेगा हमें तो Credit बताना है तो ये भी गलत होगी और आखरी है Increase in Capital ये वाला right answer है भाई अगर आप देखो Capital का Nature credit होता है तो Capital अगर बढ़ेगा तो क्या होगा Credit तो answer क्या बना है इसका D answer बना